खाने पीने की जब भी बात आती है तो मौसम का एहम रोल होता है जैसे एकसर लोग इस बात को लेकर दुविधा में रहते हैं कि सर्दियों में कौन सी चीजें नहीं खानी चाहिए या गर्मियों में जो चीजें वो फिट रहने के लिए खाते आ रहे हैं क्या ठंड में उनका सेवन छोड़ देना चाहिए आवले के बारे में भी जादतर लोग सोचते हैं कि ठंड में आवला नहीं खाना चाहिए लेकिन आयूरवेत के अनुसार ठंड के मौसम में आवले का सेवन आपको कई बीमारियों से बचाता है आवला जिसे इंडियन गूसबेरी भी कहा जाता है हमारे स्वास्त के लिए बेहत फायदे मन्द है आये जानते हैं ठंड में आवले का सेवन कैसे करना एक चम्मच आवला चून को सुभखाली पे गर्म पानी के साथ ले एक चम्मच शहत के साथ भी आप आवला चून को ले सकते हैं आवले के रस को गर्म पानी के साथ मिला कर पीने से लाब होता है 54 प्राश की मुख्य रूप से आवला का इस्तमाल होता है आवला का मुरब्बा या अचार खाने से सर्दियों में फायदा होगा आप रोजाना एक से दो आवले का सेवन कर सकते हैं चलते चलते आपको बताते चलें कि आवला एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होता है और बॉडी को डीटॉक्स करने में मदद करता है इसके अलावा शरीर की इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाने में भी मदद करता है आवला खाने का सबसे अच्छा समय सुभव होता है